नमस्कार दोस्तों, बहुत से लोग है जो अपनी लाइब में नोकरी छोड़ कर एक बिजनिस स्टार्ट करना चाहते हैं बिजनिस में रिस्क जादा है तो वहीं फाइदा भी बहुत ज़दा हैưởng कि मोनाफा भी बहुत ज़दा है बिजनिस चालू करना यानि कि बिजनिस स्टार्ट करना और फिर बिजनिस को चलाना ये दोनों अलग अलग बाते हैं बिजनिस करना तो आसान है लेकिन उसे चलाना बहुत ही मुश्किल है यानि कि उससे पैसा कमाना बहुत ही मुश्किल है कुछ लोग है जो जो समय बिजनिस स्टार्ट तो कर लेते हैं लेकिन उस बिजनिस को सही से चला नहीं पाते हैं जब बिजनिस में नुकसान होने लगता है तो लोग उस बिजनिस को अपने बिजनिस को बंद कर देते हैं एक बड़ा बिजनिसमेल बनने के लिए और बिजनिस चलाने के लिए बहुत ही नोलिज की जुरूत होती है बहुत ही महनत की जुरूत होती है और एक अच्छी मार्केटिंग की नोलिज होनी भी बहुत जरूरी है आज इस वीडियों हम आपको बताएंगे कि एक सफल बिजनि पर हम लोग कर सके आज इस वीडियो हम आपको बताने वाड़े हैं कि बीजनिस में क्यों नुकसान होता है दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और कोमेट्स कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब बादेना ताकि हम महेश के पास गाओं के अंदर भौत बड़े-बड़े खेते जिसमें वो खेती करके फसल उगा के फसल काटके बाजार में ले गए जाता था रो बाजार में उसको बेच करके आता था जिससे उसको बहुत सा ज्यादा मुनाफ़ा होता था धीरे-धीरे मेनत करते करते वो एक दिन गाओं का बहुत ही धनी आदमी बन गया उसके बाद उसने सोचा कि मैं थोड़ा बहुत अपनी लाइमा आराम कर लो तो उसने क्या किया उसने अपने खेतों में काम करने के लिए 14-15 मुजदूर रख लिए और मुजदूरों के में और बी ज्यादा मुनाफ़ और जल्दी इतना पैसा कमा सकता हूं और महस अपने घर पर बैट अराम करने लगा महस ने अपना सारा काम मुझदूरों को सोब दिया मुझदूरों ने अच्छा कांग किया अच्छी मेनत करी फसल भी बहुत अच्छी खासी होई और पैसा मैं काम करना बंद कर दिया सही से और खेते उतर ध्यांदेना भी बंद कर दिया और महें जब भी मजदूर ञम सवाल जबाब कर दा तो मैंज को यह करते जो काम करने वाले व्यक्ती थे वो एक इगा बोला करते थे कि सर मोसम की खरबी के वजे से ये सब कुछ हो रहा है धिरे-दिरे ऐसाफ ही चलता रहा कुछ समय बाद मह्हीस के खेत बिलकुल मझजय होने लगे और महने फसर हाल uniform भी बहूत जूब हम रहा थी लगी है और महसником की खरबी के वजे संब हो रहा है महेश के दिमाग मुने थोड़ा सा एक आइडिया लगा कि यार जैसे हम लोग भी कभी कभी सोच लेते कि यार आज के टाइम पर साइद खेती में अब कुछ नहीं रहा उसी टाइम एक उसी गाउं के अंदर एक दूज़ा सक सकता है जिसका नाम है भोला भोला को कुछ खेती की जरूरत थी तो उसने जागर के गाउं के लोगों से बात किया गाउं के लोगों ने भोला को महेश के बारे में बताया कि भया महेश के पास में कुछ खेत बंजर पड़े हो सकता है महेश आपको अपने सारे खेत आपको दे दे भोला महिज के पाफ जाता है और महिज से बात करता है कि सर आपके कुछ खेद मंजर पड़े रिक्वेश्ट आपको कि आप वो खेद मुझे दे दे और साल में जो भी आपका पैसा बने गरेगा मैं आपको पैसा दे दिया करूँ महिज ने भोला के बाद मान लिए क्षेदों में कुछ हो तो नहीं रहाता कुछ वाय नहीं कुछ अच्छी फसल हो रही थी तो उसमें सोचा चलो भाई जब ऐसा ही कुछ चल रहा है तो मैं अपने खेद भोलाव देता हूं या कुछ भी नहीं तो कम सकम कुछ तो पैसा मेरे और महेस भोला को अपने तीन खेत दे लेता है जिसमें है काम करना कर देता है महेस बहुती महेंति वक्ती था है अपने मझधुर Łukos में इस ऑफ़ाध में सरते कर के ख़दे गहाद कर दोर से काम करता है घा खेत की जुटाई करता था समय पर खेतों में पाणी दिया करता था समय समय पर खेतों में खाद दिया करता था और जब उसके इंतरा घास उपती दी तो समय समय पर घास को भी खोद कर निकाल कर फैंक दिया करता था उसने अपने खेतों की बहुत अच्छे से निगरानी रखी जिसके चलते उसके खेत में बहुत अच्छी फसल भी हुई और अपने खेतों महेश बहुत अच्छे खासी मेहनत भी करता था चलते चलते तीन साल का समय निकल जाता है और भोला महेश के खेतों से बहुत सारा पैसा कमा लेता है बहुत सारा धन कामा लेता है भोला की फजल हर साल अच्छी उती थी तो महेश की फजल हर साल खराब होया करती थी चलते-चलते महेश के पर बहुत सारा कर्ज हो गया और महेश अपने खेट देखने तक को मजबूर हो गया जब यह बात भोला को पता लगती है तो भो और उसके बदले में जो आपको पैसा दूंगा उस पैसों से आप अपना कर्जा लोगों का दे करके खतम कर दीजी भोला महस को एक बात और बोलता है कि सर पहले आपने मेरी मदद की थी अपने खेत दे कर इस बार मैं आपके मदद करता हूँ आपके सारे खेत लेकर और मैं आपको इतना पैसा दे सकता हूँ ताकि आप अपना पुरा करजा एक बार में निम्टा सकते हैं मैहेज भोला की बास सुनकर भोला को बोलता है कि भाई तेरे पास इतना पैसा आया कहां से तेरे पास तो कुल तीनी खेत है मेरे उन खेतों में तेरे को फसली भी लगानी होती है घरा खर्चा भी उठाना पड़ता है और कुछ पैसे मजदूरों को भी देने होते है इतना पैसा तेरे पास मा आया कहां से और आज की डेटबा में देख रहूं कि फसली भी अच्छी नहीं हो रही है तो फिर तुमने इतने सारे पैसे कमाई कहां से ये इतने पैसे आये कहां से तो भोला खुशोगर के बोलता है कि सरी ये सारे पैसे मेंने आपके खेत से ही कमाई है भोला बोलता है कि मैं अपने मजदूरों के साथ खड़ा होकर अपने खेतों में खुद काम करता हूं टाइम टाइम पर समय समय पर फसल कौन सी उगोरा नहीं उस फसल को चैंज करता रहता हूं फसल का पूरा धेन रखता हूं उसके अंदर कभ खाथ कभ पाणी कभ उसके घास खोदनी है वो सब कुछ मैं अपने हाथ से ही करता हूँ जिसकी वज़े से मेरे खेतों में फसल भी बहुत अच्छी होती है और वो फसल बहुत अच्छी बिक्ती भी है और मुझे फाइदा भी बहुत ज्याद होता है वहीं आपने अपने खेतों में जाना छोड़ दिया सारा कुछ मझदुर का हाथ में सोब दिया जहां पर मझदुर ने अपनी मनवानली स्टार्ट कर दी थी और हुई पर आपके खेत मंझर होने स्टार्ट हो गए और उसके चलते ही आपके खेतों में कुछ अच्छी से पसल नहीं होती महेश समझ गया कि उसने अपनी लाइप में कितनी बड़ी गलती करी है अपने सारे खेत मजदुरों को दे करके वो भूला की बात को समझ गया और भूला की बात मानकर उसने अपने सारे खेत भूला को दे दिये काम करने के लिए और उनी अपने खेतों में भोला की साथ लगकर खुद भी काम करने लगा दोस्तों धिरे धिरे समय गुजरता गया दो साल बाद तीन साल बाद महेश की जिंदेगी फिर से हरी भरी होने लगी और महेश फिर दोबारा से उसी गाउं का एक भोत बड़ा धनी आदमी बन गया दोस्तों हमें इस कहानी से सीखने को मिलता है कि हमें अपने काम की जुम्मेदारी खोदी उठाने चाहिए जब हम अपने काम की जुम्मेदारी नहीं समझते हैं अपने काम पर धैन नहीं देते हैं और अपने सारा काम की जुम्मेदारी दोसरे सक्स को सोब देते हैं चाहिए वो आपका मित्र है या आपका कोई रिस्तेदार है या आपको कोई भरोसे मन नोकर है दोस्तों इसी के चलत कैसे हम अपना काम आपके बठाना चाहिए कैसे हमस्की जुम्मेदारी लेने चाहिए ताकि हमारे बिजनिस में सिर्फ मुनाफाई मुनापाऊ नुकसान कर भी न हो तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लेगी वीडियो को लाइक करना कोमेट्स करकर जुरूर बताना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करको जुरूर जाना ताकि हमारी वीडियो भी नोटिकेसान आप तक पहुंचती रहे तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ने टोपिक के साथ में नमस्कार जेहिंद वंदे मात्रम